नमस्कार, न्यूज़क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सत्यम। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। हिन्दूराव अस्पताल में वेतन को लेकर काम का बहिष्कार जारी। ABVP सदस्यों के हमले के खिलाफ JNU छात्रों ने निकाली विरोध रैली। वायु प्रदूषण पर पाँच राज्यों की हुई बैठक और मशहूर लेखिका Mannu Bhandari को दी गई अंतिम विदाई। कोरोना अपडेट में बात करेंगे कि देश में 24 घंटे में 8000 से ज्यादा नए मामले। सबसे पहले बात कर लेते हैं दिल्ली के हिन्दूराव अस्पताल की, जहां कर्मचारी वेतन ना मिलने की वजह से डेंगू, मलेरिया जैसी बीमारियों के लगातार बढ़ने के बीच भी हड़ताल पर जाने को मजबूर हो गए हैं। फिलहाल कर्मचारी रोज तीन घंटे काम बंद कर हड़ताल कर रहे हैं, मगर उन्होंने सुनवाई ना होने पर 18 नवंबर को पूरे दिन की हड़ताल की धमकी भी दी है। डॉक्टर, नर्स, पैरामेडिक स्टाफ और अन्य सुबह 9 बजे से दोपहर 12 बजे तक काम का बहिष्कार कर रहे हैं। पैरामेडिकल स्टाफ यूनियन के सदस्य तजिंदर सिंह ने बताया कि ये पहली बार नहीं है जब सरकार ने मेडिकल स्टाफ को हड़ताल पर जाने को मजबूर किया है। आपको बता दें कि पिछले साल और इस साल जनवरी के बीच लाखों की संख्या में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के कर्मचारियों ने वेतन और भत्ते ना मिलने के खिलाफ हड़ताल की थी। कर्मचारियों का कहना है कि डेंगू और मलेरिया के बढ़ते मामलों की वजह से उनका काम का भार बहुत ज्यादा बढ़ गया है। दक्षिणी, उत्तरी और पूर्वी दिल्ली नगर, नगर निगम पर भारतीय जनता पार्टी का राज है। समय-समय पर राज्य सरकार, आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच वेतन के सवाल पर विवाद चलता रहा है। एक तरफ आप बीजेपी की एमसीडी पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाती है, वहीं दूसरी तरफ बीजेपी आप पर फंड मुहैया ना कराने के आरोप लगाती रही है। आगे बढ़ते हुए बात करेंगे JNU की। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय छात्र संघ यानी JNU एसयू ने रविवार को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के छात्र संघ अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद यानी ABVP के सदस्यों द्वारा छात्रों पर किए गए कथित हमले के विरोध में सोमवार शाम को एक रैली निकाली। इस धरना प्रदर्शन में सैकड़ों छात्रों ने हिस्सा लिया। JNU एसयू ने आरोप लगाया है कि ABVP से जुड़े छात्रों ने रविवार 14 नवंबर को JNU यूनियन रूम को रीडिंग सेशन के दौरान बुक करने वाले छात्रों के साथ मारपीट की थी और उन पर हमला किया था। हमले के दौरान कई छात्र घायल भी हुए थे। यह हमला शुरू होने से ठीक पहले सोशल मीडिया पर पोस्ट किए गए एक बयान में एसएफआई यानी स्टूडेंट्स फेडरेशन ऑफ इंडिया की JNU इकाई ने आरोप लगाते हुए कहा था कि कैंपस में ABVP ने 14 नवंबर को रीडिंग सेशन आयोजित करने वाले संगठन द्वारा बुक किए गए यूनियन रूम पर कब्जा कर लिया था। दक्षिण पश्चिम पुलिस के पुलिस उपा-, उपायुक्त गौरव शर्मा के मुताबिक दोनों पक्ष वामपंथी छात्र संगठन और ABVP एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं। उन्होंने आउटलुक इंडिया को बताया कि हमें ऐसा कुछ नहीं लगा कि मौके पर कोई झगड़ा हुआ है। पूछताछ करने पर पता चला कि छात्रों ने छात्रों के दो गुटों के बीच तीखी नोकझोंक हुई थी और उन्होंने ये भी कहा कि जांच जारी है और उस पर कार्रवाई की जाएगी। मंगलवार को देश में बदतर होती वायु प्रदूषण की स्थिति पर दिल्ली, पंजाब, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और राजस्थान के बीच वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग की एक संयुक्त बैठक हुई। ये बैठक सोमवार को सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई के बाद हुई, जिसमें कोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकारों को फटकार लगाते हुए वायु प्रदूषण के खिलाफ उपाय निकालने को कहा था। इस बैठक में दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने दिल्ली और एनसीआर के इलाके में वर्क फ्रॉम होम लागू करने और कुछ उद्योगों को बंद करने का सुझाव दिया है। इससे पहले शनिवार को मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने राज्य के सरकारी संस्थानों में वर्क फ्रॉम होम लागू करने का निर्देश दिया था और इसी बीच दिल्ली सरकार ने अपने अभियान रेड लाइट ऑन गड्डी ऑफ को भी बढ़ाकर 1 दिसंबर तक का कर दिया है। आगे बढ़ते हुए बात करेंगे कि आपका बंटी महाभोज और यही सच है जैसे मशहूर उपन्यास लिखने वाली लेखिका Mannu Bhandari का 15 नवंबर को 90 साल की उम्र में निधन हो गया। Mannu Bhandari की बेटी रचना यादव की मौजूदगी में आज लोधी इलेक्ट्रिक क्रेमेटोरियम में उनको अंतिम विदाई दी गई। न्यूज़क्लिक की तरफ से हम भी उन्हें विनम्र श्रद्धांजलि पेश करते हैं। और आज राष्ट्रीय पत्रकारिता दिवस है। आज ही के दिन 16 नवंबर 1966 में प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया का गठन किया गया था, जिसके अवसर पर पत्रकारिता दिवस मनाया जाता है। आज के संदर्भ में बात करें तो ये सवाल उठता है कि क्या आज की भारतीय पत्रकारिता आज़ाद है? देखिए वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह का इस पर क्या कहना है।
जिस तरह से त्रिपुरा में देश की दो महिला पत्रकारों को निशाने पे लिया गया, समृद्धि सखुनिया और स्वर्णा झा को, जो एचडब्ल्यू के लिए पत्रकारिता करती हैं और त्रिपुरा में गई थी, जिस तरह से मुसलमानों के खिलाफ वहां सुनियोजित हिंसा का दौर चल रहा था, उस पर खबर करने के लिए, उसके बाद जिस तरह से तमाम नियम कायदे कानून की धज्जियां उड़ाते हुए त्रिपुरा पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार किया, दबाव पड़ने के बाद उन्हें छोड़ा तो गया, लेकिन अभी भी वह स्टेट से बाहर नहीं जा सकती। सब कुछ होने के बावजूद जब इतनी आलोचना भी हुई, तमाम जो प्रेस परिषद है, जो एडिटर्स गिल्ड है, तमाम संस्थाएं हैं, उन्होंने सीधा विरोध किया, कड़ा विरोध दर्ज कराया, लेकिन हम पाते हैं कि त्रिपुरा के जो मंत्री हैं वह कहते हैं ये दोनों पत्रकार राजनीतिक दलों की एजेंट थीं। सिर्फ इतना ही नहीं, बिहार में जिस तरह से युवा पत्रकार अविनाश झा को मार डाला गया, उनकी हत्या हुई, उनका जला हुआ शव हमें मिला, उससे लगता है कि खतरा बहुत तगड़ा और गहरा है। हमें नहीं भूलना चाहिए क्या हुआ सिद्दीक कप्पन के साथ। एक युवा पत्रकार जो गए थे उत्तर प्रदेश हाथरस में रिपोर्ट करने के लिए, वहां पर एक दलित लड़की के साथ जिस तरह से बलात्कार हुआ, बाद में हत्या हुई, उस पर रिपोर्ट करने की सजा आज भी सिद्दीक कप्पन जेल में रहकर गुजार रहे हैं। कश्मीर के पत्रकार हों या नॉर्थ ईस्ट के पत्रकार, सब पर गाज गिरती है सिडिशन की और बाकी खौफनाक कानूनों की। त्रिपुरा में 102 लोगों के ऊपर यूएपीए लगाया गया है, सिर्फ वजह यह कि वह हिंसा के खिलाफ बोल रहे थे। प्रेस डे पर बहुत ज़रूरी है प्रेस की आज़ादी के लिए खड़ा होना और बात करना।
और आगे बढ़ते हुए बात करते हैं कोरोना मामलों की। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार 16 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में देश में कोरोना के 8,800 के करीब नए मामले दर्ज किए गए हैं। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित 11,900 से ज़्यादा मरीजों को ठीक किया गया और एक्टिव मामलों में 3,303 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ चवालीस लाख से ज़्यादा हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख तिरसठ हजार के करीब लोगों की मौत भी हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित करीब तीन करोड़ अड़तीस लाख मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या अब घटकर लगभग एक लाख तीस हजार हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक 112 करोड़ 90 लाख से ज़्यादा डोज दी जा चुकी हैं, जिनमें से करीब 60 लाख वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई हैं। इसी के साथ आज के डेली राउंडअप में सिर्फ इतना ही। हमारी अन्य खबरों को देखने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वेबसाइट NewsClick डॉट इन पर लॉगिन कीजिए और हमको फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए। देखने के लिए शुक्रिया।